Hello friends, welcome to the new episode of my channel, मेरा नाम Auditro है, तो आज का ये वीडियो में फिर से हिंदी में बना रहा हूँ, क्योंकि आज एक विशेश, विशेय के उपर हम लोग बात करने वाला है, तो मैं चाहता हूँ, ये बात क्योंकि बहुत इंपोर्टन है, तो मैं चाहता हूँ, कि जाधा तर लोगों तक पहुँचे, एबंग हिंदी जो लेंग्वेज है, वो जाधा तर लोग समझते हैं, इसलिए हिंदी में बनाने का कारण है, और कोई कारण नहीं है, तो एक फिल्म के विशेय में बात करेंगे, उस फिल्म का नाम है Love Stories, नील भपालन ये लोग थे, तीसरी जो थी दिवाकरव एनरजी की थी, और चोहती थी करण जोहर की, जिसमें खियारा एडवानी एवंग विगी कॉसल थे, तो मुझे बाकी तीन शॉट फिल्म से कोई दिक्कत नहीं है, एक्शली मुझे पूरे फिल्म से ही कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो जो चौती शॉट फिल्म है, जो करण जोहर ने बनाई थी, करण जोहर साब ने, उससे मुझे थोड़ा प्रॉब्लम है, और पता नहीं, यह शायद वीडियो में कुछ लेट ही बना रहा हूँ, वो एक साल पहले आये थे वीक्चर, जो भी हो, चलिए मुद्डवर आते हैं, तो इस फिल्म का टॉपिक थीम यह था, कि कियारा अडवानी जो लड़की होती है, एक टीचर, स्कूल टीचर, तो उनकी शादी हो जाती है, एर्रेंज मेरेज लिखी कॉस्वल के साथ, पारस नाम होता है उनका, तो फिर कियारा अडवानी महजूस करती है शादी के बाद, कि उनको sexual pleasure नहीं मिलता है, तो इस वीडियो को कॉंटेंट थोड़ा adult होने वाला है, तो जिनको वो सब पसंद नहीं है, तो वीडियो को अभी बंद कर सकते हैं, थोड़ा विशय जो है, थोड़ा adult है, मुझे पहले बता देना चाहिए था, शमा मांगता हूँ, तो कियराडवानी को समझ में आता है, कि उनको वो sexual satisfaction नहीं मिलता है, उनके पती से, तो फिर वो देखती है, कि उनके एक जो सहकारी टीचर है, जो जिस कैरेक्टर को प्ले किया है, नेहा धूपिया ने, तो वो एक वाइबरेटर के साथ अपने आपको satisfaction देजिए, जो sex toys कहते हैं, वो वगेरा, तो वाइबरेटर के साथ वो अपने आपको pleasure देती है, तो कियराडवानी वो वाइबरेटर अपने साथ अपने घर ले गया आती है, और सोचती है कि मुझे जब अपने पती से satisfaction नहीं मिल रहा है, तो मैं उस वाइबरेटर के इस्तमाल करके satisfaction लोगी, वो लगाती है और फिर गलत समय में वो वाइबरेटर चालू हो जाता है, फिर एक comedy के माध्यम से दिखाया गया है, तो actually ये short film का theme क्या था, चलिए इस पर पहले बात करें, तो theme ये है कि हमारे इंडिया में जो औरते है, most of them, 70% कह सकते या उससे भी ज़्यादा, वो अपनी sexuality को explore नहीं कर पाती है, sexuality एक ऐसी चीज है, बहुत बड़ी चीज है, उसके उपर depth में बहुत बात किया जा सकता है, तो उसको explore नहीं कर पाती लड़किया, तो उसी के उपर है, कि लड़कियों को भी equally अधिकार होना चाहिए, कि वो अपनी sexuality explore कर सके, उसे enjoy कर सके, sex को enjoy कर सके, जो पुरुष करते हैं, लड़किया नहीं करते हैं, और एक report जो Times or Video में भी आया था, रिसेंटली आप देखेंगे कि कुछ advertisements में उसे दिखाया जाता है, कि 70% of Indian women, उनको, मतलब, they don't have an orgasm during sex, तो ये theme तो बहुत ही अच्छा है, मैं मानता हूँ कि ये theme बहुत ही अच्छा है, क्योंकि हर इंसान को sexual pleasure मिलना चाहिए, ये बहुत ही एक important चीज है, वो हो गया, आप अगर विदेश में देखेंगे, तो वहाँ पर ये sexual toys है, वो शारे विदेश में ही बने है, उनका ये ही motive है कि जिनको satisfaction नहीं मिलता, वो उसे खरीज सकते हैं, अपने हिसाफ से मनोरंजन कर सकते हैं अपना, मतलब इसमें कुछ problem नहीं है, लेकिन problem ये है कि आप इस theme को जब दिखा रहे है, इस topic ये एक बहुत important topic है, इसको आप दिखा रहे हैं, चलिए मैं मान लिए जब picture लोग देखते हैं, तो उसमें comedy के माध्यम से आप कुछ दिखाए तो उसमें भी अच्छा है, कि वो जो लड़का है, उसको pre-mature ejaculation है, मतलब उसका जो, मतलब जिसको हम हम हिंदी में शीगर पतन कहते हैं, जल्दी से उसका जो गिर जाता है, तो अब सोचिए, आप जैसे 70% Indian women जो है, उनको जैसे और्गाजम नहीं होता है during sex, वैसे 40% Indian men है, और around the world आप देखेंगे, तो 60-70% men है, जिनका ये pre-mature ejaculation होता है, तो this is also a sexual problem, this is also a disease, और अगर हम और depth में जाके देखें, तो ये disease भी नहीं है, डॉक्टर्स ने कहा है, उस बशे में बात नहीं करना चाहते हैं, तो आपने लड़कियों वाला मुद्धा उठाया, उस लोगों को सीख देने के लिए, और उपर से आपने उस विकी कोशल के character को, वो पारस नाम के character को ऐसे design किया, उसको एक comedy को दिखाया है, कि देखो इसमें दम नहीं है बंदे में, बंदेगा तो जल्दी से हो जाता है, जल्दी से उसका गिर जाता है, शीगर पतन हो जाता है, लेकिन ये बहुत important एक विशह है, आजकल जो life है, लोगों की life जैसी stressful हो गई है, लोग काम करता है इतना, ये सब stress की वज़े से ये बीमारिया होती है, ये पहले जमाने में नहीं होती थी, इसके बारे में आप गूगल में पढ़ सकता है, तो आपने एक मुद्दे को उठाया, लोगों को समझाने के लिए, लोगों को सीख देने के लिए, और at the same time आपने क्या कि है, जो लड़कों का जो मुद्दा है, अब ही जब लड़कों वाला जो मुद्दा है, उसको मजाग बना दिया, उस कैरेक्टर के माध्यम जब आपने उसको ऐसे दिखाया, ऐसे पोर्टरी किया, तो अब ही जब लड़कों आई थी, तो जितने भी ये फेमिनिस्ट लोग थे, जो फेक फेमिनिस्ट ये सूडो फेमिनिस्ट है, फेमिनाजिस जो थे, उन्होंने उसको बड़ी परसंग सागी, लेकिन इस विशह पर किसी ने बात नहीं की, कि उस चौथे स्टोरी में, ये करन जोहर ने, ये जो लड़कों वाला मुद्दा है, प्री मैच और इजैकुलेशन इसका मजाग बनाया है, तो क्या हम लड़के इसके अगेंस्ट आवाज नहीं उठा सकते हैं, कि ये तो हमारा मुद्दा है बिटा, तो तुम इसको मजाग बना रहे हो कैसे, किसी भी लड़के ने एक इन आवाज नहीं उठाई, आज मैं ये इस टॉपिक पर वीडियो इसलिए बना रहा हूँ, क्योंकि आप लोग देख रहे हैं कि फ्रमिनाज जी कभीर सिंग को कैसे टार्गेट कर रहे हैं, तो वो डिरेक्टर का पॉइंट अव यू था, मैं फिल्म को गलत नहीं बोल रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि डिरेक्टर का पॉइंट अव यू था, उसमें तो किसी लड़के ने आवाज नहीं उठाई, कि भाईया, ये विकी कॉशल के कैरेक्टर से तो आपने पूरे मर्जात की जो ये चीज है, शीगरव पतन इसके बारे में मजग बनाया है, तो ये सब के बारे में आप लोग सोचिए, और करन जोहर जी से मेरा यही प्रॉब्लम है, कि ये जो वो कहते रहते हैं कि उनको खुट के सेक्ष्वालिटी के उपर डाउट है, ठीक है, क्योंकि मैं इसी लिए कह रहा हूँ कि जब आर्टिकल 377 अबॉलिश हुआ, तो बताईए, होमो सेक्ष्वाल होना कोई गलत बात नहीं है, यह तो भगवान का बनाया हुआ है, तो आप बोली है, उसे में प्राउडली बोली है, लेकिन आपने बोला नहीं, आप उल्टा गुसा हो गए, आपने दोस्ताना जैसे पिक्चर बना दी, जिसमें आपने गे लोगों का मजाग बना दिया, तो अगर आप खुद एक चीज को सपोर्ट कर रहें, तो आपको एक कंस्ट्रक्टिव फिल्म बनानी चाहिए थी, जिसमें आप उस प्रॉब्लम को दिखाते हैं कि लोग होने के बाद भी, मतलब समाज उसे एक्सेप्ट नहीं करता, इसलिए क्या प्रॉब्लम होता, आपने दोस्ताना जैसे पिक्चर बना दी, जहां पर आप होमो सेक्शुलिटी को लेकर मजाग बना रहे हैं, तो ऐसे जो डबल स्टेंडर्स लोग भड़े पड़े, ये एक, मतलब ये वीडियो में, मैं उस फिल्म के बारे में निंदा नहीं करूँ, मैं एक सवाल उठा रहा हूँ, कि देखे, ये जो मतलब इंपोर्टन मुद्ध है, जिनके बारे में ये लोग बोलते हैं कि हम लोग लिबरल है, हम लोग इसके बारे में फिल्म के माध्यम से बताना चाहता है, एक्चुली ये अपने फाइदे के लिए कितना बता रहा है, किस चीज का मजाग बना रहा है, दोस्ताना जैसी घटिया पिक्चर लगती मुझे, उसमें क्या किया उन्होंने, होमो सेक्शुलिटी का मजाग बना दिया, ये लाज स्टोरी के उस फोर्ट सेक्शन में क्या कि और इनसे सवाल है मेरा यही, एक सवाल है कि क्या आप ये लोग सही कर रहे है, मतलब एक सब्जेक्ट को उठाने के चक्कर में आप दूसरे को उसकी निंदा कर रहे है, तो इसके बारे में या तो आप बाती मत कीजिए, अगर बात कीजिए तो sensitive topic है, सोच समझ के बात कीजि मैं बोल रहा हूँ as a general, जो लोग है, जो लोग ये सब करते हैं, उनके बात में बोल रहा हूँ, बस यही बताना था आप लोग को, thank you so much, और अगर वीडियो पसंद आए तो like कर दीजिएगा, share कर दीजिएगा, और चैनल को subscribe कर दीजिएगा, thank you so much, bye bye